नमस्कार, मैं रितेश पाठक, आप देख रहे हैं Khabar India. तो वहीं यूपी पंचायत चुनाव की बात करें तो यूपी पंचायत चुनाव के मिर्जापुर जिले के मझवां ब्लॉक में इसमें मौजूद हूं। मैं अपने कैमरा पर्सन से मझवां ब्लॉक के सेक्टर तीन के भारतीय जनता पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी राम सागर तिवारी राजन जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो उनकी टीम है। मैं अपने कैमरा पर्सन से बीजेपी के इन तमाम सिपाहियों को दिखाने की गुजारिश करूंगा, जो कि सेक्टर नंबर तीन के किले को किस तरह से फतेह किया जाए। राजन तिवारी का ये आवास है, जहाँ से पूरी रणनीति तैयार की जा रही है, पूरी टीम यहाँ से निकल रही है। बीजेपी में आप देख देख सकते हैं पोस्टर पे जो है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, योगी जी समेत तमाम बीजेपी के पदाधिकारियों का एक पोस्टर वार यहाँ देखने को मिल रहा है। हम सीधे रुख करते हैं राम सागर तिवारी राजन जी से। राजन जी, सेक्टर नंबर तीन में प्रमुख समस्याएं क्या नजर आती है, जिस तरह से आप दौरा कर रहे हैं, समस्याओं को अपने डायरी में नोट कर रहे हैं? जी।
प्रथम तो मैं सेक्टर नंबर तीन के सभी जन जनता जनार्दन को तहे दिल से प्रणाम करता हूँ कि सबकी कृपा हमारे ऊपर बनी रहे। प्रथम यहाँ पे मैं सेक्टर नंबर तीन में चारों तरफ मैं घूमा, हर गली गली दरवाजे पे सब जगह, लेकिन गांव में बहुत दयनीय स्थिति है। जिधर भी आप जाइए वहाँ पे रोड ख़राब मिल रहा है। जितने भी जनप्रतिनिधि आज तक हुए हैं, चुनाव जीतने के बाद कोई पहुँचा नहीं है।
राजन जी, जैसा कि आपने सड़क का जिक्र किया, मैं भी आपके सड़क से होकर के आपके ग्राम सभा में जो गुजरा हूँ, तो जो सड़कों की समस्या है, ऑन कैमरा आप ये बोल रहे हैं, तो चुनाव जीत के आते हैं तो इस सड़कों की समस्याओं को आप दूर करेंगे?
हम चुनाव में आए हैं तो जनप्रतिनिधि बनने के लिए जनता जनार्दन का देवतुल्य हमारे जितने वोटर भाई बहन माता हैं, सबसे यही आग्रह करूंगा कि सब लोग एक बार हमें सेवा का मौका दें और हम काम करने के लिए आए हैं, न कि वोट लेके बस उनको छोड़ देना। हम इसके पहले जब भी कोई जनप्रतिनिधि, कोई हमारे पास पद नहीं था, तो भी अपने गांव में तीस चालीस हैंड पाइप, दो ढाई सौ पूरे गांव में, महामलपुर में आप देख लीजिए, हर खंभे पर लाइट लगवाया हूँ। यथाशक्ति जो हमारे पास है, मैं सबका गरीब का जो भी हो सक रहा है, जिसका हैंड पाइप बिगड़ गया है उसका मैं बनवा रहा हूँ, पाइप दे रहा हूँ। जितना हमसे हो सक रहा है उतना मैं कर रहा हूँ। और हमारा प्र-, प्रमुख काम यही है कि यदि मैं क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत सदस्य यदि हमको जनता जिता देती है तो हर गांव में कोशिश करूंगा, भरपूर कोशिश करूंगा कि जितने रोड हैं, नाला है, पानी का निकासी है, ये सब सारा मुख्य एजेंडा हमारा है और इस पे मैं दिन रात काम करूँगा पाँच साल और निरंतर करता रहूँगा।
राजन तिवारी, जैसा कि आपने जिक्र किया कि आपने इसके पहले कार्य किया है, कार्य ही आपकी सेवा है, आप बिना प्रतिनिधि रहते हुए तमाम काम आपने ऑन कैमरा गिनाए।
जी।
दूसरी तरफ लोग पंचायत चुनाव आते हैं, लोग वादे करते हैं, वादे से मुकर जाते हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि जिला पंचायत के सदस्य हर चुनाव में वादे करते हैं, लेकिन जीतने के बाद वो जिला अध्यक्ष के चुनाव तक ही सीमित रहते हैं। तो आपका क्या अलग कुछ देखने को मिलेगा?
ये सब छिपा नहीं है, खुला किताब है। आप हमारे गांव में महामलपुर में जाके पूछ लीजिए किसी भी बस्ती में कि राजन गुरु काम किए हैं कि नहीं किए हैं। ये बताने की जरूरत, ऑन कैमरा मैं बोल रहा हूँ। आप पूरे गांव में अगल बगल बस्ती में भी पूछ लीजिए, अगल बगल गांव में भी पूछ लीजिए कि मैं काम किया हूँ कि नहीं किया हूँ। निस्वार्थ दो वोट है या दस वोट है, जिसको जो ज़रूरत है मैं वहाँ के लिए वो काम किया हूँ।
तिवारी, जैसा आपने जिक्र किया कि आपने दावा किया कि आप पूछ सकते हैं कि हमने कार्य किया, तो जो आपने कार्य किया है इसके पहले उसका आपको फल मिल रहा है?
ये तो हमारी जनता हमारे साथ है, आप देख ही रहे हैं, बताने की ज़रूरत नहीं होती है। जो अपने हैं सब हमारे साथ, हर लोग हर वर्ग के साथ है। हम सबका साथ सबका विकास, हमारे मोदी जी योगी जी का जो एजेंडा है, सबका साथ सबका विकास, हम सबको साथ लेके चल रहे हैं। हमारे साथ हर जाति के हर बिरादरी के सब लोग लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है, हम सबके साथ हैं और सब हमारे हैं। हम सबके लिए करना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं। लोग याद रखेंगे कि नहीं कोई प्रत्याशी हुआ था जिला पंचायत सदस्य, बीजेपी कैंडिडेट।
राजन तिवारी जी, चलते चलते आपसे आखिरी सवाल, सेक्टर नंबर तीन की जनता से आप क्या अपील करना चाहेंगे, क्या उनसे निवेदन करना चाहेंगे?
हाथ जोड़ के सेक्टर नंबर तीन के जनता से, भाई बहन माताओं से सबसे निवेदन करता हूँ, देवता तुल्य हमारे वोटर, कि 26 तारीख को हमको राम सागर तिवारी, हमारा चुनाव निशान खजूर का पेड़ है, इस पे भारी मतों से विजयी बना के हमको आशीर्वाद दें और हम आप लोगों का सेवा करने के लिए सदैव तत्पर रहूं। धन्यवाद, प्रणाम।
धन्यवाद, शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। ये थे बीजेपी के अधिकृत प्रत्याशी मझवां ब्लॉक के सेक्टर नंबर तीन के रामसागर तिवारी राजन जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि इनका एक संकल्प है मानव सेवा माधव सेवा, हर पर हर क्षण ये सेक्टर नंबर तीन को एक आदर्श सेक्टर बनाने की कोशिश में लगे हैं। ये बिना प्रतिनिधि रहते हुए तमाम अनगिनत कार्य जो है इन्होंने बताया। अब देखने वाली बात ये होगी सेक्टर नंबर तीन में जनता इनका कितना समर्थन करती है। कैमरा पर्सन निकी पांडे के साथ रितेश पाठक, Khabar India, मिर्जापुर।